पुलिस की चार्जशीट में बूजभूषण पर यौन उत्पीड़न के आरोप पहलवानों के यौन उत्पीड़न के आरोपों में घिरे WFI के निवर्तमान प्रमुख बृजभूषण सिंह के खिलाफ दिल्ली पुलिस ने दो फाइनल जांच रिपोर्ट अदालत के सामने रखी। पुलिस ने पहली चार्जशीट राउज एवेन्यू कोर्ट में दाखिल की, जिसमें बृजभूषण के खिलाफ छेड़छाड़, यौन उत्पीड़न और पीछा करने की धाराओं में मुकदमा तैयार किया गया है। ये केस छह पहलवानों की शिकायत से जुड़ा है। इसमें कुश्ती संघ के सहायक सचिव विनोद तोमर भी आरोपी हैं। नाबालिग पहलवान की शिकायत पर दर्ज पॉक्सो केस रद्द करने की सिफारिश करते हुए पुलिस ने पटियाला हाउस कोर्ट में कैंसिलेशन रिपोर्ट दायर की। इसमें पुलिस ने कहा कि सबूत नहीं मिले। इस रिपोर्ट पर अदालत 4 जुलाई को विचार करेगी। छह पहलवानों के आरोपों में दाखिल चार्जशीट एक हजार पन्नों की है। सबूत के तौर पर पीड़ितों के बयान के अलावा बजरंग पुनिया जैसे गवाहों के नाम हैं। अतिरिक्त मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ने इस चार्जशीट पर विचार के लिए 22 जून की तारीख तय की। दिल्ली पुलिस ने कहा, पॉक्सो केस में नाबालिग के पिता और खुद लड़की के बयानों के आधार पर मामले को रद्द करने का अनुरोध किया गया। सूत्रों ने बताया कि संसद भवन कूच करने के दौरान पहलवानों पर दर्ज केस पर भी पुलिस एक दो दिन में कैंसिलेशन रिपोर्ट दाखिल करेगी। पेज चार पॉक्सो केस रद्द करने की सिफारिश चार्जशीट में ये आरोप छेड़छाड़, तीन सौ चौवन, सजा, एक साल कैद, पाँच साल तक बढ़ सकती है। पीछा करना, तीन सौ चौवन डी, सजा, पहली बार तीन साल, दोहराने पर पाँच साल कैद। यौन उत्पीड़न, तीन सौ चौवन ए, सजा, तीन साल कैद या जुर्माना या दोनों उकसाना, एक सौ नौ, सजा। उकसाने से हुए अपराध के लिए तय सजा से ही तय धमकाना, पाँच सौ छह, सजा। मामूली धमकी पर दो साल, गंभीर केस में सात साल कैद। पुलिस की चार्जशीट के बाद अब आगे क्या कैंसिलेशन रिपोर्ट के बाद तीन चीजें हो सकती हैं। कोर्ट रिपोर्ट को मंजूर न करे और आरोपी को समन करे, अदालत मंजूर कर ले, फिर केस खत्म हो जाएगा। पीड़िता अदालत में पिछले बयान से पलट जाए, वो अदालत को बता सकती है कि केस चलाना है या नहीं। छह पहलवानों के मामले में जो चार्जशीट हुई है उसे कोर्ट मंजूर करता है तो फिर आरोप तय होने की प्रक्रिया शुरू होगी। पहलवानों की अहम मांगें मानी सरकार का दावा। सूत्रों ने कहा कि पहलवानों की सभी अहम मांग मान ली गई। वादे के अनुसार 15 जून तक चार्जशीट दायर हुई। पहलवानों के अनुरोध पर दो कोच वन ओवर की एडहॉक कमेटी में जोड़े गए। फेडरेशन का चुनाव 16 जुलाई को हो जाएगा। उधर कांग्रेस ने पॉक्सो केस रद्द करने की सिफारिश के बाद आरोप लगाया कि बीजेपी का नया नारा बेटी डराओ बूजभूषण बचाओ है।